हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद रखता हूँ आप सब लोग सही हो। आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ केन वर्सेस ससेक्स। ये केन वर्सेस ससेक्स ये जो इंग्लिश टी ट्वेंटी मैच है, तो ये मैच का डिटेल्स आपको पाने के लिए आपको मेरा Telegram channel next target on fantasy apps में ज़रूर जुड़ना है, अपडेट फाइनल अपडेटेड टीम मिलने के लिए। उसके साथ आने वाला जो भी क्रिकेट फुटबॉल मैच का आपका जानकारी लेना चाहते हो तो next target on fantasy games ये नाम से यूट्यूब वाला सर्च करके आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, तो आने वाला टाइम में नोटिफिकेशन मिलेगा जिसके आपको पता चलेगा ये कौन सा मैच का मैं कवर करने वाला हूँ। ये जो केन वर्सेस ससेक्स मैच जो है ये खेला जाएगा सेंट लॉरेंस ग्राउंड पर, जो है कैंटरबरी इंग्लैंड में। ये मैच होगा शाम को सात बजे, ये सैटरडे को खेला जाएगा बारह सितंबर 2020, जो आज ही है। लगभग तीन घंटे बाद ये मैच शुरू होने वाला है। ये वेदर जो है ये ब्रोकन क्लाउड है, हवा चलेगा। ई मैदान में एवरेज स्कोर है 148। चलिए देख लेते हैं दोनों टीमों के अंदर ये मैच में, सॉरी ये ग्राउंड में कौन सा बैट्समैन कौन सा बॉलर अच्छा कुछ करके गए। जैसे हैरी खून पाँच मैच में इस ग्राउंड में एवरेज रन है पर मैच के हिसाब से 34.8। डीवीडी का सात मैच में एवरेज स्कोर है पर मैच का 26.3। जैक क्राउली सात मैच में एवरेज रन बनाया पर मैच के हिसाब से 25.9। पहले मैं बॉलर का नाम लूँगा, उसका मैच, उसका एवरेज लिया पर मैच के हिसाब से कितना विकेट लिया वही। आई कईयम ने एक ही एक मैच खेला है तो हिसाब से वन एक विकेट लिया है। एफ क्लासन में सातों मैच खेला है तो एक विकेट लिया पर मैच के हिसाब से। एम माइल्स ने लिया तीनों मैचों में एक विकेट लिया है पर मैच के हिसाब से। तो मेरा हिसाब से जो ये जो मैदान में खेलना खेला होगा मैच, तो इसमें जो फास्ट बॉलिंग लेगा उसका जीतने का चांसेस 80 परसेंट रहेगा। और लास्ट तीनों मैचों का अगर डिटेल्स चेक करते हैं तो लास्ट तीन मैच के अंदर केन ने लास्ट तीनों में तीनों ही मैच जीता है और ससेक्स ने दो जीता है, एक हारा है। तो मेरे हिसाब से लग रहा है ये केन का होम ग्राउंड है तो केन का पल्ला ही भारी है। चलिए अभी चेक कर लेते हैं टीम का डिटेल्स।
केंट में खेलेगा जैक क्राउली, एक में 28, एक में 67 किया था। डी बेल डोरमोन ने एक में 81, एक में 22, जो ये टीम का कैप्टन है। जो डेलनी का खेलने के चांस बहुत ज़्यादा है, अगर जो डेलनी खेलेगा तो मैं ज़रूर उसको टीम में पिक करूँगा। हैरी खून बहुत अच्छा खेलता है बाबुली ट्रॉफी में, पर ये दो टी ट्वेंटी में कुछ कमाल नहीं कर पाए, एक में तीन, एक में चार। एलेक्स ब्लेक एक में 52 किया था, कोई विकेट नहीं मिला। दूसरे में 41 किया था, कोई विकेट नहीं मिला। जैक लेलिन ने एक में सात के, एक में थर्टी सेवन। ग्रेम स्टुअर्ट या कैलुअम हैगेट के अंदर हो सकता है कोई भी एक खेल सकता है, पर अभी तक दोनों मैच के अंदर कोई भी एक में नहीं खेला। जॉर्डन कॉक्स ने एक में जीरो, एक में दो, और टीम ग्रेनोल्ड के हिसाब से दोनों मैच में एक एक करके विकेट लिया। एफ क्लासन ने एक में एक, एक में दो विकेट लिया। आइए ससेक्स का टीम का देखते हैं। ल्यूक राइट जो टीम का कैप्टन है और मेरा टीम का भी कैप्टन रहने वाला है, 83, एक में 14। कैलकुलम मैकलॉड ने एक ही मैच खेला था, एक ही रन बनाया था। सॉरी, लास्ट मैच जो है ये उसको नहीं खिलाया गया था, और जो एक रन किया था वो रन आउट हुआ था। डी रॉलिंस ने एक में 10, एक में 30 किया था। रॉबी बोपारा एक में 14, एक में 18 किया था। डी वाइस ने एक में 41 किया था, एक में 38 किया था, पर कोई विकेट नहीं मिला। क्रिस जॉर्डन ने एक में एक विकेट, एक में नहीं खेला था। बेन ब्राउन ने कोई भी अभी तक मैच नहीं खेला। डी ब्रिक्स ने एक में दो, एक में एक विकेट मिला है। टी माइल्स ने एक में, सॉरी, दो में दो दो करके विकेट मिला है। जॉर्ज गर्टन ने एक में कोई विकेट नहीं मिला, एक में दो मिला। Will bear ने एक में एक विकेट मिला और एक में तो कुछ नहीं मिला। अभी देख लेते Dream11 के हिसाब से क्या टीम होने वाला है मेरा। J Cox wicket keeper, Luke Wright, D Bell, J Crawley, C McLeod, D Weiss, A Black, Chris Jordan, D Briggs, I Qayyum, F Klaasen. इसमें कैप्टन ल्यूक राइट और वाइस कैप्टन डी वाइस रहेगा। ये मेरा फाइनल टीम नहीं है। मेरा फाइनल टीम पाने के लिए मेरा Telegram चैनल में जुड़िए और मेरा को कमेंट कीजिए। अगर आपको टीम अगर लेना आप पसंद करेंगे तो ही मैं Telegram चैनल में आपको फाइनल अपडेटेड टीम प्रोवाइड किया जाएगा। और मेरा क्रिकेट मैच का जो स्क्रीनशॉट दिया हुआ है देख लीजिए पहले मेरा परफॉर्मेंस क्या है टीम का। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों को शेयर भी कीजिए। Good bye friends.